तो दोस्तों आज हम फिर से आ चुके हैं खिलौनों की खोज में एक बिल्कुल नए जंगल में। सुना है यहाँ पे पेड़ के ऊपर बहुत सारे खिलौने मिलते हैं। देखो कितने घना जंगल है दोस्तों, यहाँ पे हर, अरे हर तरफ जंगल तो दिखाई देगा। देखो हमें खिलौना भी दिख गया। ये देखो आते ही आज हमें खिलौना दिख गया पेड़ के ऊपर। ये कौन सा खिलौना है भाई? अरे ड्राइवर भी है इसमें, पर यहाँ से तो टूटा फूटा लग रहा है, सामने का कुछ पार्ट मिसिंग है शायद। और ये देखो इसका आगे का व्हील नहीं है, पीछे का व्हील है। ये तो आर्मी फोर्स लिखा हुआ दोस्तों, ये आर्मी वाला जीप कार है जिसका आगे का व्हील खुला हुआ है, शायद इसका आगे कुछ था। तो चलो देखेंगे, बाद में मिलेगा तो ज़रूर अटैचमेंट करके भी दिखाएंगे। तो इसे हाथ में ही लेते हैं दोस्तों, हाथ में लेकर आगे बढ़ते हैं। तो ध्यान से दोस्तों आगे बढ़ना है हमें। और कुछ तो दिख रहा है। अरे भाई ये देखो, ये अरे कितने सारे खिलौने देखो आसपास ही मुझे कितने सारे खिलौने। अरे ये देखो भाई साहब, तो चलो फटाफट दिखा देता हूँ आप लोगों को, इसे नीचे रखता हूँ। अरे भाई देखो, ये देखो, देखो इस वजह से मैं इस जंगल में आने में बहुत घबराता हूँ दोस्तों। ये देखो खून चूसने वाला कीड़ा, ये देखो, ये देखो मेरे हाथ के सामने ही है। देखो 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 मेरे उंगली के सामने, अभी पकड़ लेता मुझे। तो चलो दोस्तों पहले ही हमें वार्निंग मिल गया ये खून चूसने वाले कीड़े का, तो हमें बहुत ध्यान से ढूंढना पड़ेगा खिलौना। तो चलो इसे साइड में रखते हैं, इस साइड में रखते हैं और देखते हैं ये कौन सा खिलौना है। आगे बढ़ना है हमें। ये देखो, तो चलो इसे उतार लिया पेड़ के ऊपर से। ये देखो अभी तक दिख रहा है, ये हमें ही ढूंढ रहा है दोस्तों, ये हमें ही ढूंढ रहा है। तो चलो सावधानी से लेना पड़ेगा। ये देखो ये तो एक ट्रॉली वाला tractor है, इसका सामने का व्हील खुला हुआ है दोस्तों। दो toy मिला है अभी तक, दोनों का ही आगे का व्हील खुला हुआ है, क्या बात है। तो चलो toy तो सही, पर आसपास तो हमें बहुत सारे toy दिखा है। तो ये देखो और एक खिलौना, ये देखो पेड़ के ऊपर ही है। ये कौन, ये तो cng auto rickshaw. अरे भाई इसका तो एक भी व्हील नहीं है दोस्तों, ये तो बिल्कुल खाली है। जस्ट इसका ऊपर का बॉडी का पार्ट अच्छा लग रहा है, इसमें कोई खराबी नहीं दिख रहा है। जस्ट इसका नीचे का एक भी व्हील नहीं है इसमें। तो चलो इसे भी हम नीचे रख देंगे यहाँ पे और देखते हैं आसपास। ये देखो, अरे भाई ये तो कलेक्टिंग बाकेट था। देखो कलेक्टिंग बाकेट रेड कलर का। अरे अंदर तो कुछ है, अरे अंदर देखो व्हील मिल गया, कितना सारा व्हील है। ये देखो ऊपर toy, वो देखो ऊपर में toy, ये देखो और ये देखो, अरे कितने सारे toy आसपास। तो चलो देखो दोस्तों ये क्या है, ये कौन सा चीज़ है, चलो बाद में देखेंगे। यहाँ पे तो व्हील्स ही व्हील्स है, व्हील्स ही व्हील्स, देखो कितना सारा व्हील्स है। तो चलो हमें आज बहुत सारे अटैचमेंट करना है दोस्तों, तो चलो फटाफट देख लेते हैं आसपास और क्या है। आसपास तो कुछ नहीं दिख रहा है। ये देखो यहाँ पे तो खिलौना है, पर नीचे और कोई नहीं, और कुछ नहीं दिख रहा है नीचे। ये देखो इतना सारा खिलौना, तो हमें फटाफट उतार लेना है पेड़ के ऊपर से एक एक करके खिलौनों को। ये कौन सा खिलौना है? अरे इसका भी आगे का व्हील गायब है दोस्तों। ये excavator है दोस्तों, हमें एक excavator मिला है, वो भी सामने का व्हील के बिना। आज तीन खिलौना हमें बैक टू बैक आगे का व्हील के बिना मिला है। तो चलो ये तो इसका तो बाकी कंडीशन तो मुझे देखने से ही बढ़िया लग रहा है, जस्ट इसका व्हील मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा। तो चलो इसे बाकेट में ले लेते हैं एक ही बारी में। और ये कौन सा खिलौना है देख लो दोस्तों। अरे यार इसका भी आगे का व्हील गायब है। आज बैक टू बैक चार खिलौना मिला है, वो भी सामने का व्हील के बिना। ये ट्रेन इंजन है दोस्तों, इसका बाकी कंडीशन तो बढ़िया है, इसका बॉडी का कलर कॉम्बिनेशन भी बढ़िया है, इस बॉडी का क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है दोस्तों। देखो इसका मुखड़ा देखो कितना सुंदर है। तो चलो इसे बाकेट के अंदर ले लेंगे, बाकेट के अंदर ले लिया। और देखते हैं, ये देखो ये कौन सा खिलौना। अरे देखो ये सिर्फ नहीं, ये देखो पत्ते के ऊपर खिलौना, वहाँ पे खिलौना, यहाँ पे खिलौना। तो चलो बहुत सारे खिलौना हमें बैक टू बैक मिल चुका है। इसका भी एक भी व्हील नहीं है दोस्तों। ये बिल्कुल cng auto rickshaw की तरह ही है। cng auto rickshaw में भी एक भी व्हील नहीं था अटैचमेंट किया हुआ। ये देखो इसमें भी नहीं है, इसका भी सब खुला हुआ है। तो चलो हमें एक jcb मिला है, बढ़िया कंडीशन ही है, इसका बॉडी का कंडीशन बढ़िया है, जस्ट इसका एक भी व्हील नहीं। तो चलो बाकेट के अंदर ले लेते हैं, बाकेट के अंदर ले लिया। और देखते हैं दोस्तों यहाँ पे, ये देखो ये कौन सा खिलौना है देख लो दोस्तों। ये तो एक सुपर बाइक जैसा कुछ लग रहा है दोस्तों, सुपर बाइक ही है। देखो इसमें ड्राइवर भी दिया हुआ है। ये देखो इसका व्हील भी घूमता है। वाह दोस्तों बहुत बढ़िया कंडीशन में हमें एक सुपर बाइक मिला है ग्रीन एंड ब्लैक कॉम्बिनेशन में। तो चलो इसे भी बाकेट के अंदर ले लेंगे, ले लिया। और देखो यहाँ पे येलो कलर का क्या है, ये देखो ये तो येलो कलर का टैक्सी लग, हाँ दोस्तों ये टैक्सी, ये देखो लिखा हुआ है टैक्सी, ये देखो टैक्सी भी लिखा हुआ है। तो येलो कलर का टैक्सी है, इसका तो कुछ खुला नहीं है दोस्तों, ये तो बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में है। वो बाइक और ये टैक्सी बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में मिला है। देखो येलो कलर और white colour and black colour में कितना बढ़िया लग रहा है दोस्तों। तो चलो इसे भी बाकेट के अंदर ले लेंगे, बाकेट के अंदर ले लिया। और देखते हैं ये कौन सा TOY है। ये देखो, अरे ये तो auto rickshaw ही है दोस्तों, ये auto rickshaw है, वो भी छोटू सा मिनी auto rickshaw दोस्तों। ये देखो कितना अच्छा इसका कलर कॉम्बिनेशन है, ग्रीन एंड ब्लैक, बहुत बढ़िया लग रहा है दोस्तों। इसका व्हील भी ग्रीन कलर का है, बहुत बढ़िया एक TOY मिल चुका है हमें। तो चलो इसे भी बाकेट के अंदर ले लेंगे और आसपास एक बार देख लेंगे आसपास और कुछ है कि नहीं। एट फर्स्ट पेड़ के ऊपर देख लेते हैं, पेड़ के ऊपर तो मिला है हमें बहुत सारे खिलौने, यहाँ पे तो और कुछ नहीं दिख रहा है दोस्तों। तो चलो जो भी मिलना था हमें मिल गया। बाकेट को उठाते हैं और इन सारे खिलौनों को उठा लेते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे वार्निंग मिल चुका है, हम ज़्यादा देर यहाँ पे नहीं रह पाएंगे दोस्तों, क्योंकि खून चूसने वाला कीड़ा हमें दिख गया, बहुत ही बड़ा वाला, वो हमें पकड़ने वाला था, हम हट गए, इस वजह से मुझे पकड़ नहीं पाया। और तो दिखाई नहीं दे रहा है, पर हमें रिस्क नहीं लेना है दोस्तों। देखो जो मिला है वो ही सही। बाकेट ऑलमोस्ट फुल है, बाकेट आज आज भी नहीं लॉक हो रहा है दोस्तों, बाकेट इतना भर गया। तो बहुत सारे खिलौने हमें मिल चुका है। तो चलो दोस्तों घर चल के आप लोगों को अटैचमेंट में मिलते हैं। और हाँ, हम अटैचमेंट करने चलते हैं और आप हमारे साथ चलो। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक करके, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप लोग करेंगे। तो चलो मिलते हैं अटैचमेंट में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय बाय। तो देखो दोस्तों हम घर भी पहुंच गए। आज तो खिलौना मिला है, उसके साथ साथ हमें अजीब कुछ दिखा था दोस्तों। आप लोगों ने नोटिस किया होगा, आते ही हमें खून चूसने वाला कीड़ा दिख गया था। इस वजह से थोड़ा डरा हुआ था, इस वजह से जल्दी चले आए दोस्तों। तो देखो दोस्तों आज क्या क्या मिला है, जो जो टूटा फूटा है सब कुछ अटैचमेंट करके दिखाएंगे। हम बाकेट के अंदर से सारे खिलौने निकाल लेते हैं, तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, किसका वेट कर रहे हो, प्लीज़ कर दो। तो चलो दोस्तों हम आप लोगों के लिए देखो कितने सारे खिलौने लेके आए हैं। तो अटैचमेंट के लिए रेडी हो जाइए दोस्तों। देखो ऑलमोस्ट हमारा सभी खिलौना बाहर हमने निकाल लिया। तो बाकेट को सीधा कर देते हैं, जिससे कि आप लोगों को भी देखने में आसानी हो, हमें भी निकालने में आसानी हो। तो चलो दोस्तों एट फर्स्ट किसका अटैचमेंट करना है। एट फर्स्ट हमें जो पहले मिला था ये जीप कार, जीप कार का अटैचमेंट हमें करना है। तो जीप कार का मुझे ये सामने का पार्ट देख के थोड़ा डाउट हुआ था कि इसके आगे कुछ था, क्योंकि जीप कार मैंने जितनी बार देखा हुआ हूँ इसके आगे बम्पर जैसा कुछ था इसका, क्योंकि एक्सीडेंट प्रोटेक्शन के लिए तो कुछ तो चाहिए दोस्तों। देखो डायरेक्ट नहीं लगेगा, इसके आगे तो कुछ होता ही है। तो चलो हम देखते हैं, हम बाकेट के अंदर हमें एक सामने का बम्पर दिखा था, ये देखो, ये देखकर मुझे डाउट हुआ कि ये इसका ही बम्पर है। तो चलो एक बार अटैच करके दिखा देते हैं आप लोगों को। देखो तो ज़रा ये इसका ही है कि नहीं। हाँ दोस्तों ये इसका ही है, ये इसका ही है। देखो दोस्तों अटैचमेंट भी हो गया। ये देखो हमने इसका आगे का बम्पर भी अटैच कर दिया। तो दोस्तों ये कंप्लीट है। तो इसका और एक प्रॉब्लम है जिसका आगे का व्हील खुला हुआ है, तो इसका आगे का व्हील हमें ढूंढना है। ये देखो ऐसा व्हील तो बाकेट के अंदर ये वाला व्हील तो मुझे नहीं लग रहा है दोस्तों। ये देखो ये थोड़ा डार्क, ये येलो नहीं है दोस्तों, ये ऑरेंज है, ये येलो है। तो चलो ये ब-, हाँ दोस्तों ये देखो मिल गया, मिल गया, इसका व्हील मुझे मिल गया। तो चलो फटाफट अटैच कर देते हैं दोस्तों। ये देखो यहाँ से डाल दिया, दूसरी साइड से निकाल लिया, ये देखो निकल गया। अब क्या करना है, अब हमें इसे अटैच कर देना है दोस्तों। ये देखो अटैच हो गया, ये इसका व्हील भी अटैच हो गया आराम से। तो चलो ज़्यादा देरी नहीं करते हुए इसे भी हम साइड में रख देंगे। ये देखो साइड में रख दिया। तो चलो हमारा एक खिलौना अटैचमेंट कंप्लीट हुआ। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट जो कि होगा हमारा CNG auto rickshaw. CNG auto rickshaw का दोस्तों प्रॉब्लम सिंपल ही था। ये देखो इससे तो रॉड निकला हुआ है, इसमें व्हील अटैचमेंट करना बहुत ही आसान है दोस्तों।
और आगे का व्हील लगाना थोड़ा मुश्किल होता है, पर हम आप लोगों को आसानी से सिखा देंगे। मुश्किल जैसा कुछ नहीं होता है दोस्तों, ध्यान से देखोगे तो बहुत आसानी से आप लोग सीख जाएंगे। तो दोस्तों बाकेट के अंदर से हमें इसका व्हील निकाल, ये वाला व्हील तो auto rickshaw का आगे का व्हील एकदम कंफर्म हूँ। ये देखो ये आगे का ही व्हील है auto rickshaw का, ये आगे वाला व्हील, और इसका पीछे का व्हील ये दो शायद पीछे का, हाँ दोस्तों ये दोनों ही इसका पीछे का व्हील है। तो चलो आप लोगों को अटैचमेंट करके दिखा देता हूँ, आपका कंफ्यूजन दूर कर देता हूँ दोस्तों। यहाँ ये वाला व्हील ही इसका व्हील है। तो चलो एक व्हील तो अटैच हो गया, अब आते हैं दूसरा व्हील के अटैचमेंट में। ये देखो इसका दूसरा व्हील भी हमने अटैच कर दिया दोस्तों। अब इसका पीछे का, सॉरी दोस्तों पीछे का व्हील तो कंप्लीट हो गया। ये देखो इसका आगे का व्हील ही बचा हुआ है, इसका आगे का व्हील ही हम अटैच करेंगे। ये दोनों हाथ से इसको खींचना पड़ेगा और अंदर डाल देना पड़ेगा। देखो दोस्तों डाल दिया, ये देखो कंप्लीट हो गया दोस्तों। तो कंप्लीट हो गया तो हम इसे भी साइड में रख देंगे आप लोगों को दिखाकर। ये देखो, देख लो दोस्तों इसका कंडीशन अब एकदम परफेक्ट हो गया। तो चलो इसे साइड में रख देते हैं, इसके पास तो रख दिया। अब आते हैं हमारा, ओ दोस्तों ये देखो इसका व्हील खुल गया। तो चलो कोई बात नहीं, हम यहीं पे ही अटैच कर देंगे इसका व्हील। ये देखो थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा। तो चलो अटैच हो गया दोस्तों, auto rickshaw कंप्लीट है। दो खिलौना अभी तक हमने कंप्लीट कर दिया। चलो आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट जो कि होगा हमारा ये ट्रेन इंजन। ट्रेन इंजन का देखो आगे का व्हील खुला हुआ था, इसका व्हील तो मुझे ऑलरेडी बाकेट के अंदर दिख ही रहा है। ये देखो इसका बाकेट के अंदर हमें व्हील मिल भी गया। ये देखो इसमें छेद भी है और ये रॉड इस छेद में जस्ट डालना है। ये देखो छेद में डालो, यहाँ से निकालो, ये देखो निकाल गया दूसरे वाले छेद से। ये देखो इसका दूसरा वाला व्हील यहाँ जस्ट रॉड में डाल दो। तो देखो दोस्तों ये भी कंप्लीट हो गया। ये ट्रेन इंजन आप कौन देखकर बता सकते कि ये टूटा था या आगे का व्हील खुला हुआ था। ये एकदम परफेक्टली रेडी हो गया दोस्तों। तो चलो इसे भी हम साइड में रख देंगे। ये देखो हमारा तीन खिलौना अभी तक अटैचमेंट कंप्लीट हो गया। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट जो कि होगा हमारा jcb। jcb का प्रॉब्लम दोस्तों ये भी सिंपली बोल सकते हैं। ये देखो पीछे से तो रॉड निकला हुआ है इंजन के अंदर से, और ये देखो आगे का भी हमें इस छेद में रॉड डालकर अटैचमेंट करना पड़ेगा। तो चलो इसका व्हील भी मुझे दिख रहा है, ये देखो यही है jcb का व्हील शायद। हाँ दोस्तों ये भी है, और ये वाला, और हाँ दोस्तों ये वाला। चलो चार व्हील हमें एक ही साथ में मिल गया। तो चलो पहले पीछे का व्हील हमें अटैच करना है। ये देखो बड़ा वाला व्हील और आगे का व्हील इससे थोड़ा छोटा होता है। ये देखो ये बड़ा वाला व्हील पीछे जाएगा, ये देखो पीछे डाल दिया। अब देखो रॉड वाला व्हील, ये देखो रॉड वाला व्हील इस आगे का छेद से डालना है। ये देखो छेद से डाल दिया, दूसरी साइड से निकल गया। ये देखो निकल गया। ये देखो दोनों तरफ आप लोगों को अब रॉड दिखाई दे रहा है। जस्ट इस रॉड में दोनों व्हील को ही डाल देना है। ये देखो डाल दिया एक को, और ये देखो दूसरा भी डाल दिया।
तो चलो दोस्तों हमारा jcb बिल्कुल कंप्लीट हो गया। jcb कंप्लीट हो गया तो jcb को भी हम साइड में रख देंगे। अब एकदम परफेक्टली लग रहा है दोस्तों ये jcb. तो चलो jcb को auto rickshaw के पास ही रखते हैं, बहुत बढ़िया लग रहा है। चार खिलौना अभी तक अटैचमेंट हमारा कंप्लीट है। चलो आते हैं हमारा पांच नंबर अटैचमेंट की तरफ, जो कि होगा हमारा ये ट्रॉली वाला tractor. ट्रॉली वाला tractor का क्या प्रॉब्लम था दोस्तों, आज तो हमें बैक टू बैक सभी खिलौनों का आगे का व्हील खुला हुआ मिला था, मैक्सिमम खिलौनों का। किसी का पीछे का व्हील मैंने अभी तक खुला हुआ नहीं दिखा था, जस्ट cng auto rickshaw का और ये jcb का पूरा व्हील खुला हुआ था, एक भी व्हील नहीं था। तो दोस्तों देखो इसका भी आगे का व्हील का ही प्रॉब्लम है, इसको इस, इसे भी हम यहीं पे अटैच कर देंगे। ये देखो इसका व्हील, ये देखो दोनों व्हील ही मिल गया। ये देखो एकदम सेम टू सेम व्हील है। तो चलो इस छेद में जस्ट डालते हैं दोस्तों। ये देखो छेद में डाल दिया, दूसरी छेद से निकल भी गया। ये देखो दूसरी छेद से भी निकल गया। ये देखो यहाँ पे जस्ट अब हमें डालना है। ये देखो डाल दिया, ये देखो ये कंप्लीट भी हो गया दोस्तों। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है दोस्तों अब हमें अटैचमेंट करने में, क्योंकि इतने सारे toy हमने अटैच किया है ना दोस्तों, इससे हमें बहुत एक्सपीरियंस हो गया toy अटैचमेंट में। और जंगल में जाते हैं, खिलौने ढूंढते हैं, डर तो लगता है दोस्तों, फिर भी सोचता हूँ कि हमारे लिए बहुत सारे दोस्त लोग बैठा हुआ है वीडियो देखने के लिए, इस वजह से मुझे और डर नहीं लगता है दोस्तों। सावधानी से काम लेता हूँ, आप लोग हमारे साथ तो हो ही, तो काहे का डर, डर को मारो गोली और खिलौना ढूंढो और आप लोगों को दिखाओ, यही हमारा काम है दोस्तों। काम तो करना पड़ेगा, मेहनत करोगे तभी तो फल मिलेगा ना। तो हम भी मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए। आप हमें थोड़ा सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को एक लाइक करके दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों इतना तो कर ही सकते हो, तो कर देना दोस्तों। तो चलो आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट, जो कि है हमारा ये excavator. excavator का क्या प्रॉब्लम था दोस्तों, आप लोगों को शायद बताने की अभी ज़रूरत नहीं, आप लोग देखे ही होंगे। ये देखो आगे का व्हील ही खुला हुआ है, क्योंकि आज हमें बैक टू बैक खिलौना सब आगे का व्हील के बिना ही मिल रहा था। ये देखो इसका भी आगे का व्हील में ही प्रॉब्लम है। तो चलो ये देखो आखिरी दो व्हील बचा हुआ है बाकेट के अंदर, इसके मतलब हमारा और अटैचमेंट कुछ नहीं है दोस्तों, यही हमारा आखिरी वाला अटैचमेंट है। तो चलो फटाफट अटैच कर देते हैं। ये देखो रॉड वाला व्हील है दोस्तों, ये देखो सेम टू सेम व्हील है ना, देखो दोस्तों एकदम सेम टू सेम ही व्हील है। ये देखो ये है रॉड वाला व्हील, रॉड वाला व्हील को हमें जस्ट इस छेद में डालना है। ये देखो डाल दिया। अब देखो दोस्तों ये एक सिंगल व्हील बचा हुआ है, इसे हमें इस रॉड में डाल देना है। ये देखो दोस्तों हमने डाल दिया। देखो कितने आसानी से ये हमारा excavator रेडी हो गया। excavator रेडी हो गया तो excavator को आप लोगों को एक बार चेक कर देता हूँ, चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखो ये इसका आगे का पार्ट है जिससे कि ये खुदाई करता है। इसे मैं हाथ बोलता हूँ दोस्तों इसका, क्योंकि हम हाथ से भारी भारी चीज़ उठाते हैं, हाथ से सब कुछ करते हैं, ये भी इससे ही करते हैं। इसका मतलब इसका हाथ यही है दोस्तों। हमारा हाथ हो सकता है, इसका भी हो सकता है। ये देखो इसका हाथ है, ये देखो इसका उंगली, उंगली भी है यहाँ पे, ये देखो उंगली है ये, और ये है इसका पंजा, ये देखो पंजा, जिससे कि ये सब कुछ पकड़ पाएगा। ये देखो ये मिट्टी खोदेगा, घास खोदेगा, सब कुछ खोद देगा और सब कुछ उठा भी सकेगा। तो आप लोगों को हमारा एक toy इसी, इस, इसी के मदद से उठाकर भी दिखा देता हूँ, ठीक है दोस्तों। ये देखो जा रहा है, ये देखो अब इसे उठा भी लेगा ऊपर, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो कैसे उठा रहा है, देखा दोस्तों। तो बहुत ही आसानी से आप लोग भी ऐसे ही excavator की मदद से आपका छोटा-छोटा खिलौना या क्या बताऊं, कुछ भी हो, कुछ भी चीज़ हो, आप उठा सकोगे। इससे मिट्टी भी खोद पाओगे, सब कुछ कर पाओगे दोस्तों। तो चलो excavator रेडी है। तो excavator का एक खासियत आप लोगों को और एक बार दिखा देता हूँ। ये देखो excavator 360 डिग्री घूम सकता है। ये देखो ये पूरा घूम जाएगा, पूरा पूरा घूम जाएगा। ये देखो पूरा घूम गया ना दोस्तों। तो इसका यही खासियत है दोस्तों, ये बहुत काम का चीज़ है। तो देख लो दोस्तों, आपका भी excavator हो तो अगर इसका व्हील खुल जाए या कुछ खुल जाए तो ऐसे ही अटैच करना है, ठीक है दोस्तों। तो चलो इसे भी हम साइड में रख देते हैं, हम इसको इस साइड में रखेंगे। देखो अब हमारा कितना खिलौना हो गया दोस्तों, 6 खिलौना, टोटल 6 खिलौना हमारा अटैचमेंट कंप्लीट है। तो चलो अब आते हैं हमारा नेक्स्ट खिलौना, और तो अटैचमेंट बचा नहीं है दोस्तों, तो बाकेट को हम बंद कर देते हैं। ये देखो बाकेट को बंद कर दिया, बाकेट ऐसे ही बहुत बढ़िया लग रहा है दोस्तों 6 खिलौनों के साथ। और ये देखो हमारा टैक्सी, टैक्सी का क्या प्रॉब्लम था दोस्तों, टैक्सी का कोई प्रॉब्लम नहीं था, टैक्सी बहुत सुंदर है। टैक्सी सुंदर भी होता है दोस्तों, पर येलो कलर का टैक्सी अलग ही सुंदर होता है। देखा दोस्तों, बहुत बढ़िया खिलौना है। आप लोगों के पास होगा तो देख लो, आपका भी सेम टू सेम होगा तो इसमें कोई प्रॉब्लम है तो, या आपका कोई व्हील खुल जाए तो, या कुछ भी खुल जाए तो दोस्तों हमारे चैनल में बहुत सारे वीडियो है, आप लोग एक बार देख लेना, एक बार चेक कर लेना कि आपका भी ऐसा कोई, कोई toy का किसी पार्ट खुल गया है या टूट गया है, कुछ भी हो जाए, सबका सॉल्यूशन है हमारे चैनल में, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये देखो हमारा टैक्सी तो आज बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में ही था, तो टैक्सी में कोई अटैचमेंट करने का कोई ज़रूरत नहीं था दोस्तों। तो टैक्सी को हम इस साइड में रख देते हैं। टोटल देखो हमारा 7 खिलौना बैक टू बैक हमने अटैच कर दिया। 7 नहीं किया दोस्तों, 6 खिलौना किया। इसे हम अटैच नहीं किया क्योंकि ये हमें एकदम परफेक्ट कंडीशन में ही मिला था।
तो चलो दोस्तों नेक्स्ट खिलौना दिखा देता हूँ। ये हमारा नेक्स्ट खिलौना है एक mini auto rickshaw. Mini auto rickshaw का क्या प्रॉब्लम था दोस्तों? मिनी auto rickshaw का कोई प्रॉब्लम नहीं था, तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, इसे भी हम सामने ही रख देंगे। और ये बाइक का तो क्या बताऊं, बहुत सुंदर वाला हमें एक बाइक मिला था दोस्तों, ये देखो बहुत सुंदर है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को हमारा अटैचमेंट बहुत पसंद आया और खिलौना खोजना भी। वीडियो की शुरुआत में ही आप लोगों को दिखा दिया कि खून चूसने वाला कीड़ा कैसा होता है दोस्तों। खून चूसने वाला कीड़ा का खासियत एक ही होता है दोस्तों, जहाँ पे पकड़ लेगा वहीं से आपका खून चूसना वो शुरू कर देगा। खून चूसते चूसते वो खुद मोटा हो जाएगा और आपका खून एकदम लो हो जाएगा। दोस्तों बच के रहिए, जंगल में मत जाइए। आप हमारे वीडियो देखकर जस्ट खुद को एंटरटेनमेंट कीजिए। तो आप लोगों के लिए फिर से हम कोई ना कोई नया वीडियो लाते रहेंगे। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय बाय।